कि यहां बहुत लोगों ने पढ़ा है और बहुत लोगों का यह दावा है कि लड़कियां बहुत दगाबाज होते हैं सुबह जब से आये हैं तब से सुन रहे हैं तो कुछ लड़कियां ऐसी भी होती हैं जो अपने पार्टनर को लेकर बहुत लॉयल होती हैं तो मेरा मेरी जो आगे की इनजम है वो उसी पर है अब मैं उमीद करती हूँ लड़के सपोर्ट करेंगे बेवफाई जैसा कुछ नहीं है तो इसका टाइटल तो ऐसा कुछ है नहीं बस इमाजनरी है वो लड़का ना जाने क्या सोचा होगा खुदा ने उसे बनाते हुए वो लड़का अच्छा लगता है मेरे नखरे उठाते हुए ना जाने क्या सोचा होगा खुदा ने उसे बनाते हुए वो लड़का अच्छा लगता है मेरे नखरे उठाते हुए और उसकी इस अदा पर मुझे महबत कैसे नहों वो पहले मेरा माथा चूमता है मुझे गले लगाते हुए उसके इस अदा पर मुझे मोहबत कैसे न हो वो पहले मेरा माथा चूमता है मुझे गले लगाते हुए वो शायद इसलिए भी अपने बटन खुले रखता है मैं अच्छी लगती हूँ उसके बटन लगाते हुए और काश किसी रोज ओफिस से उसका फोन आए और काश किसी रोज ओफिस से उसका फोन आए और कहे जान तुम्हारे लिए क्या लाओं घर आते हुए यहां चाय लवस तो बहुत होंगे सारे ही चाय लवस वो लड़का मुझसे ज्यादा चाय का आशिक है वो लड़का मुझसे ज्यादा चाय का आशिक है मुर्शद मैंने देखा है उसे मेरे खातिर कॉफी बनाते हुए मैं जीन्स में नहीं उसे सूट में अच्छी लगती हूँ मैं जीन्स में नहीं उसे सूट में अच्छी लगती हूँ और वो अच्छा लगता है मुझे डुपटा उड़ाते हुए वो लड़का हजारों दिलों की ख्वाहिश है और वो लड़का सोता है मेरे ख्वाब सजाते हुए मुझसे ज्यादा वो अपनी मा को चाहता है यही कहा था उसने अपनी मा से मिलाते हुए और कुछ आखरी ख्याल इसके उसकी ख्वाहिश है कि वो मुझे सारी में देखे उसकी ख्वाहिश है कि वो मुझे सारी में देखे ख्वाहिश है कि देखे बिंदी लगाते हुए और मेरी बस इतनी सी ख्वाहिश है उस लड़के से मुझे देखना है उसे मेरे बच्चों को स्कूल ले जाते हुए झाल ले रड़के सारी में झाल झाल